नमस्कार साथियों साथियों हमने मौर्य वंश में चंद्रगुप्त मौर्य तक पढ़ लिया है। आज हम बात करेंगे चंद्रगुप्त मौर्य के जो उत्तराधिकारी थे, जो उनके पुत्र थे, उनका नाम था बिंदुसार। तो बिंदुसार से हम प्रारंभ करेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर बात करते हैं हम बिंदुसार की। तो बिंदुसार के शासन की हम बात करें तो उनका जो शासन प्रारंभ था, प्रारंभ हुआ था वो था दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व से दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व तक इनका शासन रहा था। किनका? बिंदुसार का। देखिए दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य ने शासन त्याग दिया था और वो श्रवण बेलगोला चले गए थे मैसूर कर्नाटक में। तो दो सौ अंठानवे से ईसा पूर्व से इनका बिंदुसार का शासन प्रारंभ हो जाता है। तो दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व से प्रारंभ होकर दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व तक चला, 298 से प्रारंभ हुआ 278 273 तक। तो आगे देखिए बात करते हैं इनके पिता की। तो इनके जो पिता थे उनका नाम था चंद्रगुप्त मौर्य। माता की बात करें तो माता का नाम था दुर्धरा। पत्नियों की बात करें तो दोस्तों इनकी 16 पत्नियां थी। कितनी? 16 पत्नियां थी। और जो पुत्र थे इनके पुत्रों की संख्या थी 101। कितने पुत्र थे? 101 इनके पुत्र थे। उत्तराधिकारी पुत्र की बात करें दोस्तों तो इस, इनके जो उत्तराधिकारी पुत्र थे उनका नाम था अशोक, जो बाद में सम्राट अशोक और बाद में इसके पश्चात सम अशोक महान के नाम से जाने गए। यहाँ पर धर्म की बात करें तो दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन धर्म अपना लिया था। उसी प्रकार जो बिंदुसार थे उन्होंने भी आजीवक धर्म को अपना लिया था अपने जीवन काल में। ठीक है दोस्तों, आ, इनका जो नाम है बिंदुसार। अब बिंदुसार नाम क्यों है इसे ध्यान दीजिए दोस्तों, क्योंकि जब बिंदुसार का जन्म हुआ था तो जन्म के समय उनके सिर पर एक बिंदु था, एक बिंदु का निशान था, इस वजह से इन्हें बिंदुसार कहा गया। क्या कहा गया कि जन्म के समय सिर पर एक बिंदु का निशान था, इस वजह से बिंदुसार कहा गया। किसे? बिंदुसार को। बिंदुसार के उपनाम की बात करें दोस्तों तो बिंदुसार के उपनाम हमें आठ उपनाम हमें देखने को मिलेंगे। सबसे पहले तो देखिए ध्यान दीजिए, भारत का प्रथम सिजेरियन शासक, भारत का प्रथम सिजेरियन शासक, यानी इनका जो जन्म हुआ था वो नॉर्मल नहीं हुआ था, सिजेरियन से इनका जन्म हुआ था। आगे बात करें तो अमित्रघात, जिसका अर्थ होता है शत्रुओं का नाशक। मित्रघात भी नहीं कहा जाता है, जिसका अर्थ होता है शत्रुओं का नाशक। अमित्र मतलब जो हमारे मित्र नहीं, अर्थात शत्रु। यहाँ पर दूसरा नाम मिलती है इनका है, चौथा नाम यहाँ पर देखिए सिंहसेन। क्या सिंहसेन इन्हें कहा गया है जैन ग्रंथों के अंदर। कहाँ? जैन ग्रंथों में क्या कहा गया है? सिंहसेन। भद्रसार की बात करें तो भद्रसार कहा गया है वायु पुराण में। किसमें कहा गया है? वायु पुराण में। क्या कहा गया है? भद्रसार। यहाँ पर देखिए वारिसार भी इनका नाम देखने को मिलता है। बिंदुसार का एक नाम और है नंदसार, तथा साथ में बिंदुवाल भी इनका नाम देखने को मिलता है, जो कि चीनी ग्रंथों में लिखा गया है। कौन से ग्रंथों में लिखा गया है? चीनी ग्रंथों में। क्या नाम लिखा गया है? बिंदुवाल। किसका नाम लिखा गया है? तो बिंदुसार का। तो इस प्रकार यहाँ पर आठ नाम देखने को मिले। पहला भारत का प्रथम सिजेरियन शासक, अमित्रघात जिसका ना जिसका अर्थ होता है शत्रुओं का नाशक, अमित्र चेट्स या अमित्र केट्स, सिंहसेन, सिंहसेन का है जैन ग्रंथों में, भद्रसार वायु पुराण में, वारिसार, नंदसार तथा बिंदुवाल बिंदुवाल कहा गया है चीनी ग्रंथों में। पिता की बात करें तो पिता चंद्रगुप्त मौर्य, माता दुर्धरा, पत्नियाँ सोलह, पुत्र एक सौ एक। यहाँ पर उत्तराधिकारी पुत्र जिनके अशोक थे। और बात करें धर्म की तो आजीविक धर्म, और इनके सिर पर जन्म के समय इनके सिर पर बिंदु था, इस वजह से इनका नाम बिंदुसार हुआ। तो इस प्रकार इनका सामान्य परिचय है। आगे बात करते हैं हम इसके संबंध में और, तो तब तक आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आगे हम इनके बारे में डिटेल में पढ़ते हैं। दोस्तों बिंदुसार का परिचय देख लिया हमने, उसके उपनाम देख लिए। आगे बात कर लेते हैं उसके शासनकाल में क्या क्या घटनाएँ घटी थी उसके संबंध में। तो देखिए दोस्तों, सबसे प्रमुख यहाँ पर आता है तक्षशिला का विद्रोह। ध्यान दीजिए दोस्तों, तक्षशिला का विद्रोह, तक्षशिला उत्तरापथ की राजधानी हुआ करती थी, उत्तरापथ की राजधानी हुआ करती थी मौर्य काल में। तो देखिए तक्षशिला में दो बार विद्रोह हुआ था। कितनी बार विद्रोह हुआ? दो बार विद्रोह हुआ। पहली बार जब विद्रोह हुआ दोस्तों तो तब अशोक को भेजा गया। किसे भेजा गया? अशोक को भेजा गया। अशोक ने सफलतापूर्वक इसका दमन कर दिया। क्या किया? सफलतापूर्वक इसका दमन कर दिया और वहां पर वापस मौर्य वंश का शासन हो गया। लेकिन किंतु कुछ समय बाद क्या हुआ, वापस वहां विद्रोह हुआ। कहाँ पर? यहाँ जो मैं बात कर रहा हूँ तक्षशिला की, तो तक्षशिला पर वापस वहाँ विद्रोह हुआ। तो वहाँ पर किसे भेजा गया? दोबारा सुसीम को भेजा गया। देखिए दोस्तों, सुसीम और अशोक दोनों ही बिंदुसार के पुत्र थे। मैंने आपको बताया बिंदुसार के 101 पुत्र थे, तो उनमें से प्रमुख पुत्रों की बात की जाए तो अशोक और सुसीम का जिक्र आता है। तो सुसीम जाता है दोबारा तक्षशिला का विद्रोह दबाने और वहाँ का उस विद्रोह का दमन ये भी सफलतापूर्वक कर देता है। लेकिन जब विद्रोह दो बार हो चुका था तो बिंदुसार ने निर्णय लिया कि अब सुसीम को वो जो सुसीम को तक्षशिला का गवर्नर या राज्यपाल बना देना चाहिए। तो क्या होता है कि सुसीम को तक्षशिला का गवर्नर बना दिया जाता है, उसे वहाँ का राज्यपाल बना दिया जाता है। किसे? सुसीम को, जो दोबारा वहाँ पर दमन करने जाता है, तक्षशिला में विद्रोह का दमन करने जाता है। इसे बना दिया, उसी इसे बना दिया। साथ में ये अशोक है, इसके बारे में पता चलता है कि इसे भी अवंती या उज्जैनी का गवर्नर बनाया गया था। क्या? अवंती या उज्जैनी का गवर्नर किसे बनाया गया? अशोक को। तो यहाँ ध्यान दीजिए दोस्तों, तक्षशिला में दो बार विद्रोह हुआ, दोनों, दोनों बार विद्रोह में पहली बार में अशोक गया, दूसरी बार में सुसीम गया। अशोक ने सफलतापूर्वक विद्रोह का दमन कर दिया था और सुसीम ने भी सफलतापूर्वक उसके विद्रोह का दमन कर दिया था। जब दोबारा सुसीम दमन करने गया तो सुसीम को वहां का राज्यपाल नियुक्त कर दिया गया, वहां का गवर्नर बना दिया गया। कहाँ का? तक्षशिला का। और अशोक को भी अवंती उज्जैनी का गवर्नर बना दिया गया। तो इस प्रकार से दो घटनाएं प्रमुख है। यहाँ पर दोबारा देखिए दोस्तों, जो बिंदुसार है उनका जो शासनकाल है विदेशी यात्रियों का शासनकाल कहलाता है। देखिए विदेशी यात्री यहाँ पर आए थे, इस वजह से विदेशी यात्रियों का शासनकाल क्या कहलाता है? बिंदुसार का। कैसे? ध्यान दीजिए दोस्तों, पहले बात कर लें हम यहाँ पर पहले एक फर्स्ट जो यात्री आए थे, फर्स्ट जो यात्री उनके संबंध में बात करें तो प्लिनी कहते हैं, प्लिनी एक विद्वान है, इतिहासकार ही कहते हैं, ये प्लिनी कहते हैं कि मिस्र के एक शासक थे टॉलमी फिलाडेल्फस सेकंड। कौन थे? Ptolemy Philadelphus second. ध्यान दीजिए दोस्तों, मिस्र के शासक थे टॉलमी फिलाडेल्फस सेकंड ने अपना दूत डायोनिसस, ध्यान दीजिए, डायोनिसस बिंदुसार के दरबार में भेजा। कौन भेजा? डायोनिसस बिंदुसार के दरबार में भेजा। किसने भेजा? टॉलमी फिलाडेल्फस सेकंड ने। ये कहाँ का शासक था? तो ये मिस्र का शासक था। कहाँ का शासक था? मिस्र का शासक था। दोबारा देखिए, प्लिनी कहते हैं कि मिस्र के शासक थे टॉलमी फिलाडेल्फस सेकंड, इन्होंने अपना दूत डायोनिसस, अपना दूत डायोनिसस बिंदुसार के दरबार में भेजा। कहाँ पर भेजा? बिंदुसार के दरबार में भेजा। दोस्तों इसे याद रखने के लिए ट्रिक बनाई गई है, ध्यान दीजिएगा। ट्रिक क्या है? पीली मिश्री की टॉफी नीस खा गई। क्या दोस्तों? पीली मिश्री की टॉफी नीस खा गई। यहाँ पर पीली से तो हो जाएगा प्लिनी, मिश्री से हो जाएगा मिश्र, टो से हो जाएगा टॉलमी, फी से हो जाएगा फिलाडेल्फस और नीस से हो जाएगा डायोनिसस। तो इस प्रकार से आप इसे याद रख सकते हैं। ट्रिक को दोबारा देखिए, पीली मिश्री की टॉफी नीस खा गई। पीली से हो जाएगा प्लिनी, मिश्री से हो जाएगा मिश्र, टॉ से हो जाएगा टॉलमी, फी से होगा हो जाएगा फिलाडेल्फस और नीस से हो जाएगा डायोनिसस। तो इस प्रकार से आप इसे याद रख सकते हैं। दोबारा ध्यान दीजिए, प्रमुख घटना में बात करें तो तक्षशिला में दो बार विद्रोह हुआ। पहले अशोक ने दमन किया, दोबारा सुसीम ने किया। सुसीम को तक्षशिला का गवर्नर बना दिया गया और अशोक को अवंती उज्जैनी का गवर्नर बना दिया गया। विदेशी यात्रियों की बात करें तो यहाँ पर प्लिनी के अनुसार मिस्र के शासक टॉलमी फिलाडेल्फस सेकंड ने अपना दूत डायोनिसस बिंदुसार के दरबार में भेजा, जिसकी ट्रिक मैंने बनाई है, पीली मिश्री की टॉफी नीस खा गई। पीली से हो गया प्लिनी, मिश्री से हो गया मिश्र, टॉ से हो गया टॉफी, टॉ से हो गया टॉलमी, फी से हो गया फिलाडेल्फस और नीस से हो गया डायोनिसस। आपका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आगे और बात करते हैं सीरिया के शासक ने, आगे और बात करते हैं जो एंटीओकस है उन्होंने जो भेजा था उसके संबंध में। तो दोस्तों हमने बात कर ली कि प्लिनी के अनुसार मिस्र के शासक जो थे टॉल टॉलमी फिलाडेल्फस सेकंड, उन्होंने अपना दूत डायोनिसस बिंदुसार के दरबार में भेजा था। तो आगे बात कर लेते हैं दूसरे जो स्ट्रेबो है। स्ट्रेबो के अनुसार ये विद्वान है, स्ट्रेबो विद्वान, इन्होंने कहा क्या कहा कि सीरिया के शासक थे एंटीओकस फर्स्ट। कौन? एंटीओकस फर्स्ट, जिन्हें शेरेटर भी कहा जाता है, शेरेटर भी कहा जाता है। इन्होंने भी अपना दूत बिंदुसार के दरबार में भेजा। किसके दरबार में भेजा? बिंदुसार के दरबार में भेजा और उस दूत का नाम था डायमेकस। क्या नाम था? डायमेकस। दोबारा देखिए, स्ट्रेबो के अनुसार सीरिया के शासक एंटीओकस फर्स्ट शेरेटर ने अपना दूत डाइमेकस बिंदुसार के दरबार में भेजा। तो और बिंदुसार के दरबार दरबार में भेजा। इसके संबंध में इसके संबंध में हम एक ट्रिक यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों। देखिए ट्रिक क्या है, सीरी की आंटी स्ट्रॉबेरी की डाई लगाती है। देखिए दोस्तों कैसे याद रखना है कि सीरी की आंटी स्ट्रॉबेरी की डाई लगाती है, तो ध्यान दीजिए सीरी से तो हो जाएगा सीरिया, आंटी से हो जाएगा एंटीओकस, स्ट्रॉबेरी से हो जाएगा स्ट्रेबो, और बात करें यहाँ पर डाई से हो जाएगा डायमेकस। क्या हो जाएगा? डाई से डायमेकस। तो ध्यान दीजिए सीरिया के शासक ने किसे, सीरिया के शासक कौन थे? एंटीओकस फर्स्ट, जिनका नाम था शेरेटर भी कहा जाता है, तथा इन्होंने अपना दूत डायमेकस बिंदुसार के दरबार में भेजा। आगे बात कर लें इनके संबंध में और, तो देखिए दोस्तों एथेनियस हैं। एथेनियस क्या कहते हैं कि एथेनियस के अनुसार बिंदुसार ने, एथेनियस के अनुसार बिंदुसार ने जो सीरिया के जो शासक थे एंटीओकस, मैंने आपको इधर बताया एंटीओकस, इन एंटीओकस के दरबार में अपना एक दूत भेजा, अपना एक संदेश भेजा और उनसे तीन मांगे की। कौन कौन सी मांगे की? देखिए मीठी मदिरा, सूखे अंजीर और दार्शनिक। कौन कौन सी? मीठी मदिरा, सूखे अंजीर व दार्शनिक की तीन मांगी की। किसने की? बिंदुसार ने। किससे की? सीरिया के शासक एंटीओकस शेरेटर से, एंटीओकस फर्स्ट शेरेटर से की। अब देखिए दोस्तों जो सीरिया के जो शासक थे एंटीओकस, इन्होंने क्या कहा कि ठीक है दोस्त, हम आपको मीठी मदिरा भी भेज देंगे, हम आपको मीठी मदिरा भी भेज देंगे, आपको सूखे अंजीर भी भेज देंगे, लेकिन सीरिया का जो कानून है किसी व्यक्ति को निर्यात करने की अनुमति नहीं देता, इसलिए हम आपको दार्शनिक नहीं भेज सकते। क्या हम आपको दार्शनिक नहीं भेज सकते? किसने कहा? एंटीओकस ने कहा। किससे कहा? बिंदुसार से कहा। ध्यान दीजिए दोस्तों दोबारा, एथेनियस के अनुसार बिंदुसार ने सीरिया के शासक एंटीओकस के समक्ष तीन मांगे रखी थी। तीन मांगे कौन कौन सी रखी? तो मीठी मदिरा, सूखे अंजीर व दार्शनिक। मीठी मदिरा व सूखे अंजीर की जो मांग थी वो एंटीओकस ने मान ली थी, लेकिन दार्शनिक को नहीं भेजा। क्यों नहीं भेजा? क्योंकि सीरिया का जो कानून है किसी व्यक्ति को निर्यात करने की अनुमति नहीं देता, इस कारण दार्शनिक नहीं भेजा जा सकता। ये किसने कहा? एंटीओकस ने कहा बिंदुसार से। तो इस प्रकार से दोस्तों बिंदुसार के शासनकाल में कोई विशेष नहीं आता है, इसके संबंध में दो तीन प्रश्न ही बनते हैं। एक तो इसके शासनकाल में कौन-कौन से देश शासकों के किस क्षेत्र से कौन-कौन से दूत आए थे, दूसरा इसके नाम जो अमित्रघात, अमित्र केट्स, चेट्स आदि नाम है वो पूछे जाते हैं। साथ में एक ये तीस ये भी पूछा जाता है। साथ ही तक्षशिला में जो विद्रोह हुआ था पहला व दूसरा, उनके संबंध में प्रश्न पूछा जा सकता है। ज़्यादा इससे बिंदुसार से प्रश्न नहीं बनते। मौर्य वंश में यदि प्रश्न बनते हैं तो सबसे पहले अशोक से बनते हैं, उसके बाद चंद्रगुप्त से बनते हैं, अंत में कोई प्रश्न बनता है तो बिंदुसार से बनता है। बाकी ज़्यादातर प्रश्न अशोक और चंद्रगुप्त से ही बनते हैं। तो वैसे बिंदुसार को पढ़ना भी जरूरी है, तो आप इसे भी अवश्य पढ़ें। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। मैंने पूरा प्रयास किया है आपको बहुत अच्छा पढ़ाने का। तो दोस्तों अगर इस टॉपिक में किसी प्रकार की कोई कमी है तो आप मुझे कमेंट करके बताएं, मैं इसमें और सुधार करने का प्रयास करूंगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।